एक मिनट इंतजार करते हैं हसन भाई के आने का। उन्होंने सवाल पूछा था। अच्छा, तो हम स्टार्ट करते हैं दोबारा। हम ये बोल रहे थे कि अर्ली और डेली चार्ट में किसकी बात सुनेंगे। तो अर्ली चार्ट ने बाय कॉल दी लेट सपोज तीन सौ चौबीस रुपये पे, तो आपको सेल भी अर्ली चार्ट के हिसाब से करना है। यानी कि अगर अर्ली चार्ट को फॉलो कर रहे हैं तो फिर अर्ली को पूरा पूरा फॉलो करें, मिक्स एंड मिक्स नहीं करना, मिक्स अप नहीं करना। अगर इसने तीन सौ चौबीस पे कॉल दी तो इसने सही कॉल दी है, और ये बता रहा है कि रेजिस्टेंस इसकी तीन सौ अट्ठाईस पर है। जो रेजिस्टेंस अर्ली चार्ट बता रहा है ना, डेली वो नहीं बताएगा, या वो जरूरी नहीं है, कुछ और भी बता सकता है, या मोस्ट ऑफ द टाइम वो कुछ और बताएगा, क्योंकि वो टाइम फ्रेम डिफरेंट है। टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आपने यहाँ पे बाय किया और इस हिसाब से आपको चार रुपए गेन मिल गया। अर्ली चार्ट ने अपना काम पूरा कर दिया, चार रुपए गेन मिल गया। इस रेजिस्टेंस पर आया, इसने बोला अल्लाह हाफिज, अब मैंने सेल कॉल दे दी है, रेजिस्टेंस से टकरा गया। अब इसमें अर्ली चार्ट में एक्शन बहुत क्विक लेना होता है, आपको फौरन फौरन हाथ के हाथ लेना होता है। अगर आपने स्पीड में बाय करना है, स्पीड में सेल भी करना है, हो सकता है चंद मिनट में आपको सेल करना पड़े, मतलब अ, चंद घंटे में सेल करना पड़े, या एक दो दिन में मैक्सिमम। और डे चार्ट क्या बोलता है, ये कहता है कि यार लेट सपोज इसने बोला कि दो तीन घंटे का टाइम फ्रेम दे रहा है, दो तीन घंटे में प्राइस यहाँ से यहाँ तक जा सकती है, two to three hours let suppose. ये क्या बता रहा है, टू टू थ्री डेज, तो इसका टाइम फ्रेम ज्यादा है। तो जो बंदा इसके लिए सूटेबल है ना, वो कहेगा यार मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं दो से तीन दिन इंतजार नहीं कर सकता। कुछ लोग होते हैं बहुत हबड़ दबड़, तो कहते हैं यार बस मुझे बस हाथ के हाथ मुझे बहुत ज्यादा ट्रेडिंग करनी है, कर ले भाई बहुत ज्यादा ट्रेडिंग। तो उसके लिए क्या है, उसके लिए सूटेबल है, चार रुपये मिला अल्लाह हाफिज़, उसने सेल कर दिया। अब जब अर्ली चार्ट उसका दोबारा बाय कॉल देगा तब देखा जाएगा। और जो कहता है कि यार मैंने बाय भी डे चार्ट के हिसाब से करा है, यानी हो सकता है इसने किया हो तीन सौ रुपये में बाय, इस डे चार्ट ने अभी तो सेल कॉल दे रहा है ना, बाय कॉल इसने तीन सौ रुपये पे दी हो, और इसने कितना प्रॉफिट हो गया जब प्राइस यहाँ पर पहुँची, तो ये सेल कॉल देना शुरू कर दिया ना इसने। ऐसे ही हुआ था, ये सेल कॉल दे रहा था और ये बाय कॉल दे रहा था। तो प्राइस इसको तीन सौ रुपये पे इसने बाय किया, चौबीस रुपये प्रॉफिट दे रहा है ऑलरेडी। ये कह रहा है कि भाई अब आपके रेजिस्टेंस के पास आ गया है, लेट सपोज इसने बोला तीन सौ पच्चीस की रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस के पास आ गया है, अब आप निकालने की करो। एक मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो डे चार्ट आपको सेल कॉल देगा, तो और डे चार्ट एक टाइम फ्रेम बताए के हिसाब से, यानी लंबा टाइम फ्रेम दो से तीन दिन में इस डे चार्ट को लग रहा है कि आइटम नीचे जाएगा। ठीक है, आपने बाय कर लिया अर्ली चार्ट के हिसाब से, अर्ली चार्ट कहता है ऊपर जाएगा, लेकिन आपने ये नहीं देखा उसने सेल करने कब बोला। और उसके बाद ये देखें, ये इसका, ये जो इसने कॉल दी थी ना, ये पूरा हो गया, ये फुलफिल हो गई, इसकी कॉल वैलिड थी, हो गई, चार रुपए गेन दे दिया, अल्लाह हाफिज, कहानी खत्म। अगर आपने लिया था तो यहाँ पे सेल कर देना चाहिए था। अगर आपने यहाँ पे लिया तीन सौ चौबीस पे और आपने सेल नहीं करा, आपने बोला कि यार मैं देखूँगा और ऊपर जाएगा, पता लगा वो सेल कॉल भी जनरेट हो गई और ये सेल कॉल तो दे ही रहा था, और ये आहिस्ता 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 नीचे चला गया। तो इसकी बात भी पूरी हो गई, इसकी बात भी पूरी हो गई कि आइटम ऊपर जाएगा, ऊपर चला गया। और इसकी बात भी पूरी हो गई डे चार्ट की कि आइटम नीचे जाएगा कुछ अरसे ज्यादा लंबे टाइम फ्रेम पे, तो ये चला गया। तो ये टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है, हो सकता है इससे बड़ा चार्ट आ जाए, और इससे बड़ा चार्ट आ जाए वीकली चार्ट, और वीकली चार्ट कहता है कि भाई अभी बाय करो। ठीक है, तो यानी कि तीन सौ चौबीस पे वो बाय करवा रहा है। लेट सपोज वो इसने यहाँ पे बाय करवाया, हम तीन सौ चौबीस को रेफरेंस बना रहे हैं, इससे बोला तीन सौ चौबीस पे बाय कर लो। और ये कहता है कि यार मेरी रेजिस्टेंस लेट सपोज चार सौ छः रुपए की है। ठीक है, तो इसको आठ दस रुपए नीचे गिरने से कोई फर्क नहीं होगा इस वीकली चार्ट को। ये क्या करेगा इसको, अगर आपने तीन सौ तीन सौ चौबीस पे भी बाय करा है तो हो क्या रहा है, तीन सौ चौबीस पे बाय किया, चार रुपए ऊपर गया, यहाँ पे इसने अर्ली चार्ट को फुलफिल करा, अर्ली चार्ट की बात सुनी, फिर उसके बाद तीन सौ अट्ठाईस से तीन सौ सत्रह गया। डे चार्ट जो बता रहा था आइटम नीचे गिरेगा, नीचे गिरा, डे चार्ट की भी बात पूरी हो गई। वीकली चार्ट क्या कह रहा था, कहता यार ये तीन सौ चौबीस से तीन सौ सत्रह पाँच छह रुपए से क्या फर्क पड़ता है, मैं तो आपको बहुत ज्यादा पैसों की बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद ये आइटम चला और ये चार सौ छह पे गया, तो इसकी भी बात पूरी हो गई। आ रही कुछ समझ में नहीं क्या ऊपर से जाना शुरू हो गया बिल्कुल एफ सिक्सटीन है।
बिल्कुल समझ में आ रही है, परफेक्ट।
तो ये हो बिल्कुल इसी तरह से इतना एक्यूरेटली फॉलो कर रहा होता है ना, इतना एक्यूरेटली फॉलो कर रहा होता है कि जब हम चार्ट पे आना शुरू करेंगे, अभी तो हम एमएससीडी में भी परफेक्टली नहीं आए। ये सवाल अच्छा था लेकिन अ, थोड़ा सा हाई लेवल का था, नेक्स्ट लेवल का, तो इसलिए समझाना अ, मैंने बोला चलो समझा देते हैं। तो ये इसी तरह से फॉलो करता है। अगर आप अर्ली चार्ट के बंदे हैं ना, तो अर्ली चार्ट हो सकता है आपको सेकंड कॉल यहाँ पर दे दे या कहीं पे भी दे दे। अगर आप अर्ली के बंदे, आपने अर्ली करा तो अपना बाय कॉल दी, आपने बाय करा, रेजिस्टेंस पे सेल करके जान छुड़ा ली।
और फिर देखें डे चार्ट ने भी अपनी बात पूरी करी और वीकली चार्ट ने भी। चार्ट जितना बड़ा होता रहेगा, समझ लें कि वो उतना ज़्यादा पावरफुल है। यानी कि समझ लें ये वही बाप बेटा दादा वाली बात है। ये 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 बेटा है, ये बाप है और ये दादा है, समझ रहे हैं? बेटा जो है अगर सेल कर भी देगा कोई इतना कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। असल जितना लंबा टाइम फ्रेम पे बाय कॉल अगर आ रही होगी ना, लंबे टाइम फ्रेम पे बाय कॉल, तो इसका मतलब है कि वो लॉन्ग टर्म पे उसका व्यू ऐसा है। शॉर्ट टर्म पे इसका व्यू था चार रुपये ऊपर, मिड टर्म पे इसका व्यू था लेट सपोज तीन सौ चौबीस से तीन सौ सत्रह पे इसने बोला था, तो कितने रुपए नीचे गिर गया? अ, चार पाँच छः सात रु- सात रुपये डाउन हो गया। और इसका लॉन्ग टर्म पे इसका व्यू था तीन सौ चौबीस से चार सौ छः और अ, ठीक है एटी टू रुपीज। तो लॉन्ग टर्म पे इसका ये व्यू था। जिस बंदे को एटी टू रुपीज गेन चाहिए ना, जिस बंदे को एटी टू रुपीज गेन चाहिए, तो उस क्या उसको फर्क पड़ता है कि सात रुपए डाउन हो जाए? अब आप लोग जवाब दें। हसन भाई फर्क पड़ता है कि जिस बंदे को एटी टू
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा, क्या कहे सात रुपए नीचे गया है यार। अब वो उस बंदे के माइंडसेट ही ऐसा होता है। वो बंदा क्या करता है, कहता है यार सात रुपए से क्या फर्क पड़ता है यार, ठीक है, वो कहता है क्या हो गया एटी टू रुपीज गेन। और ये मैं ये टारगेट्स आप लोग को लग रहे हैं मजाक टारगेट है ना, ये सारे टारगेट मुझे याद है आज के, ठीक है। तो ये सारे मैंने सही टारगेट बताए हैं। तीन सौ अट्ठाईस पे इसकी रेजिस्टेंस थी, तीन सौ सत्रह पे इसकी सपोर्ट है डे चार्ट पे, और चार सौ छः पे अ, इसकी वीकली पे और डेली पे रेजिस्टेंस। अच्छा एक मिनट रुके जरा, कॉल आ रही है मेरी। अच्छा तो ये बात है। अच्छा इसी तरह से अगर अ, जो बंदा शॉर्ट टर्म खेलता है वो बंदा कहेगा यार मुझे चार रुपए मिल जाए ना मेरे लिए बहुत है। और जब वो देखेगा ना कि सात रुपए नीचे जा सकता है, कहता है नहीं भाई मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा, मुझे यहाँ पे सेल करके फारिग करना है। तो हर बंदे को अपने टाइम फ्रेम के हिसाब से देखना चाहिए, ठीक है। अब हम इस इस चीज़ को व्हाइट बोर्ड को कैसे करते हैं और हम वापस वहाँ पर आ जाते हैं।
सही है, अब आप लोगों को चार्ट नजर आ रहा होगा। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि अब अब बाय डिफॉल्ट फिलहाल हम लोग अपना डे चार्ट कंसिडर करते हैं। डे चार्ट में मैंने क्या बताया, जैसे ही ये क्रॉसओवर जनरेट करता है ये बाय कॉल देता है, और नीचे से अगर ऊपर की तरफ चार्ट जा रहा है, ये नीचे की नीचे से ऊपर की तरफ अगर कर्व जा रहा है, ये बाय कॉल देगा, और ऊपर से नीचे की तरफ तो वो सेल कॉल देगा। इसको मैं ग्रीन बना देता हूँ ताकि आप लोग को थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर सकें। ठीक है, अब हम देखते हैं कि क्या ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ, ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ। यहाँ पे देखते हैं 4 जनवरी, सिर्फ हमें ये देखना, अभी हमें हमें नहीं पता, अभी हमने सपोर्ट और रेजिस्टेंस नहीं सीखी टेक्निकली, तो अभी हमें नहीं पता ये कहाँ तक जाएगा। ठीक है, अभी हमें बस ये देखना है कि क्या ये इससे ऊपर गया है कि नहीं गया, 4 जनवरी के बाद क्या ये ऊपर गया है कि नहीं गया, बस ये ही देखना है। अच्छा, अब देखते हैं 4 जनवरी को इसकी प्राइस क्या थी। इसकी प्राइस 212 थी। 4 जनवरी को इसकी प्राइस 212 थी, जो 212 से स्टार्ट हुआ था, 211 से स्टार्ट होता, और उसके बाद ये ऊपर गया, बिल्कुल गया, 289 तक गया, अच्छा खासा ऊपर गया। ठीक है, तो इसका मतलब है ये वाली चीज़ हमारी पूरी हो गई। अब हम देखते हैं कि इसने जो बोला है कि ये सेल कॉल इसने दी है 22 जनवरी को, क्या 22 जनवरी के बाद आइटम नीचे गया है कि नहीं गया, बस हमें ये देखना है। 22 जनवरी को इसकी जो हाईएस्ट प्राइस थी ये थी आ, ये थी 276। 276 से आइटम नीचे गिरता गिरता 190 पे आया, यानी कि इसने बिल्कुल सही बताया, सेल कॉल इसने यहाँ दे दी ना। अब इसने देख बोला है कि बाय इधर कर लो 22 फरवरी को। तो 22 फरवरी की हम देखते हैं, 22 फरवरी को प्राइस थी, अम, प्राइस थी इसकी तकरीबन मिनिमम प्राइस अगर देखें तो 216 217 थी, और इस आइटम कहाँ तक मैक्सिमम गया है, 257 तक, अच्छा खासा ऊपर गया। अब उसके बाद हम देखते हैं कि इसने जो 18 मार्च को सेल कॉल दी, 18 मार्च को क्या प्राइस थी, क्या उसके बाद प्राइस गिरी के नहीं गिरी, भले 1 रुपये गिरो 2 रुपये गिरो, गिरी के नहीं गिरी 18 मार्च। 18 मार्च को इसकी जो हाईएस्ट प्राइस थी 234, और उसके बाद आइटम गिरा है 211 तक, यानी कि यहाँ पे भी सही है। उसके बाद हम यहाँ देखते हैं 1 अप्रैल को क्या प्राइस थी और उसके बाद ऊपर गई कि नहीं। 1 अप्रैल को इसकी प्राइस थी 225, और उसके बाद आप देखें ये 344 गया है, ठीक ठाक गया है, सही है। अब हम देखें कि इसके बाद 13 मई को इसने सेल कॉल जनरेट करी है, क्या आइटम नीचे गिरा कि नहीं गिरा। 13 मई को आ, इसकी जो हाईएस्ट प्राइस थी तीन सौ तेईस रुपये, और उसके बाद आइटम तीन सौ तेईस से दो सौ छियानवे रुपये गया है, यानी अट्ठाईस तीस रुपये डाउन हो गया। तो इसका मतलब है कि यार एमएसीडी तो बिल्कुल सही काम कर रहा है। और ये मैंने अभी फिलहाल इसमें वो अपनी टेक, टेक्निक नहीं लगाई, अभी इसमें हमने सिर्फ ये सिंपल वो पढ़ा है कि जब ये क्रॉस जनरेट करता है तो इसका मतलब है या तो बाय कॉल या तो सेल कॉल। अगर ये फास्ट लेंथ या ब्लू वाली लाइन जब नीचे से ऊपर की तरफ जाना शुरू कर दे, क्रॉस करना शुरू कर दे, तो वो बाय कॉल है। और जब ऊपर से नीचे जाना शुरू कर दे, यानी ये बता रहा है प्राइस अप डाउन होगी, तो उसका मतलब है ये सेल कॉल है। अभी इस वक्त एच कार ऑलमोस्ट बाइंग कॉल पे है, ठीक है, बहुत ही अच्छा स्ट्रांग नजर आ रहा है कि यार ये इसने बाय कॉल अभी जनरेट तो नहीं करी, ये तो कर्व मैंने खुद बनाया था, ठीक है। इसका मतलब है ये बाय कॉल जनरेट करने वाला है। अगर ये बाय कॉल जनरेट करेगा तो हमने पास हिस्ट्री हमें क्या बताती है कि आइटम ऊपर जा रहा है। आई समझ में अभी तक फिलहाल एमएसीडी का बेसिक।
हुज़ैफा भाई, हुज़ैफा भाई, ये जो बाय कॉल जनरेट कर रहा है, ये जो हमारा ये खैर आप आगे पढ़ाएंगे, लेकिन अगर इसकी यह हिस्टोग्राम से करीब हो या हिस्टोग्राम से दूर हो तो उससे भी फर्क पड़ता है।
जी। हिस्टोग्राम से ये जैसे ये ऊपर है और ये नीचे है,
हाँ देखिए, नीचे से भी बाय कॉल देता है कभी कभी, ऊपर से ओ हिस्टोग्राम के ऊपर से भी बाय कॉल देता है।
नहीं फर्क नहीं पड़ता, फर्क नहीं फर्क नहीं पड़ फर्क नहीं पड़ता।
इससे भी इससे फर्क पड़ता है।
ये ऊपर हिस्टोग्राम के जितना ऊपर होगा इसका मतलब है वो उतना ज्यादा स्ट्रांग स्ट्रांग है, अप ट्रेंड है, मतलब अप ट्रेंड में, अप ट्रेंड में कोई चीज होगी तो वो ऊपर ऊपर होगी, और डाउन ट्रेंड में होगी तो वो नीचे नीचे रहेगी।
हम्म, अच्छा।
अब जैसे आप यहाँ पीछे देखो, एच का डाउन ट्रेंड में था ना, ये कहाँ से कहाँ फेंका गया था, ठीक है, तो ये हिस्टोग्राम के नीचे नीचे होता था। देखें,
हाँ।
ये देखें, हिस्टोग्राम के नीचे नीचे होगा तो इसका मतलब है ये डाउन ट्रेंड में, ये देखें ना। और जब वो हिस्टोग्राम के ऊपर ऊपर जाना शुरू हो जाए तो इसका मतलब है अप ट्रेंड में, अप ट्रेंड में, अप ट्रेंड।
ठीक।
अभी तो
नहीं तो अभी हमने जैसे ये अभी हमने जैसे ये देखी, जब ये लाइनें ऊपर नीचे इसको ओवरलैप कर रहा है, तो इसने तो हिस्टोग्राम से नीचे भी ओवरलैप करके बहुत बड़ा हाई किया है इसने तो। डाउन ट्रेंड से ये कन्वर्ट होके जब हाई ट्रेंड।
तो कर सक, कर सकता है, अप ट्रेंड में चला गया, खत्म बात, अप ट्रेंड में चला गया, ठीक है।
हम्म।
ये सब ये इस सारी चीज़ों का हमारा हमारी ट्रेडिंग से ताल्लुक नहीं है डायरेक्टली।
ओके।
मेरी कोशिश ये है कि पहले ऐसी चीज़ करवा दो जिससे जो है ना, मतलब कि आपकी ट्रेडिंग जीरो परसेंट या फाइव परसेंट से बढ़ के नाइन्टी परसेंट पर हो जाए।
हम्म हम्म,
अब नाइन्टी से हंड्रेड पे जाने के लिए ये सारी सवालात होते हैं, ठीक है।
ओके।
तो उसको मैंने आपको वैसा आंसर कर दिया है कि जब स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड होगा तो इसके नीचे नीचे रहेगा, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड होगा तो उसके ऊपर ऊपर रहेगा। ये यहाँ से यहाँ तक अच्छा खासा पिट गया था ये, आ, लेकिन उसके बाद इसने वापस ऊपर चला गया और मुझे अभी इस वक्त लग रहा है कि ये तो बड़ी अच्छी बाय कॉल दे रहा है। एक तो स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में भी है, एमएसीडी ऑलमोस्ट टच होने वाला है।
हम्म,
अच्छा, ये चीज़ समझ में आई सबको? जल्दी से यस का रिप्लाई कर दें।
जी जी।
अच्छा, अब यहाँ पे एक और चीज़ हमें बतानी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है।
अच्छा, होता क्या है, अब मैं एक और चीज़ बता रहा हूँ, यहाँ से समझ में आ गया ना सब लोग को, क्योंकि ये आहिस्ता आहिस्ता एक लेवल हम ऊपर जाते रहेंगे एमएसीडी में और सर से ऊपर ना जाना शुरू कर दे चीज़ें। अच्छा, होता ये है कि जब आप कुछ बाय करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पर बाय करा या यहाँ पर बाय करा, लेट सपोज ये है चार जून, चार जून को हो सकता है आपने बाय करा, ये कैप लगा था, कैप के समझ लें मिड पे बाय करा, यानी कि लेट सपोज आपने दो सौ अट्ठारह पे बाय किया, दो सौ अट्ठारह पे बाय किया ना, तो इसने जो बॉटम बनाया, इसका बॉटम था वन नाइन्टी सेवन और आपने दो सौ अट्ठारह पे बाय करा एमएसीडी के हिसाब से, ठीक है, एमएसीडी के हिसाब से आपने दो सौ अट्ठारह पे बाय किया और इसने वन नाइन्टी सेवन का बॉटम इक्कीस रुपए ऊपर बाय किया आपने। वैसे तो एमएसीडी के हिसाब से सही आपने बाय किया, लेकिन आपके जहन में ये ख्याल आना चाहिए कि यार काश मैं इक्कीस रुपए नीचे बाय कर लेता तो मेरा प्रॉफिट तो बहुत ज़्यादा ऊपर हो जाता ना। तो क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हम इक्कीस रुपए पहले बाय कर लें या एटलीस्ट पंद्रह से बीस रुपए तो ऊपर बाय करें, ओ सॉरी नीचे बाय करें, ठीक है। तो अब वो कैसे होगा? तो ये चीज़ यहाँ पर जो मैंने आपको आज की क्लास और इससे पहले की क्लास में जो M S C D selling pressure buying pressure जो बताया है, यहाँ पे वो वाला कॉन्सेप्ट यूटिलाइज होगा, जो कि आप लोगों को कोई भी नहीं बताएगा। आप यूट्यूब सर्च कर लें, शायद ही कोई बताया, बता, बता दिया और बता दिया, ये सिर्फ आपको मैंने बताया है। और, अ, इसको मैं अब मज़ीद अब डिफाइन करने की कोशिश करूँगा। आई होप कि आप लोगों को समझ में आए। अच्छा, अब आ जाता है हिस्टोग्राम, ठीक है। अब हिस्टोग्राम आ जाता है। अब हम क्या करते हैं कि हमें ये पता लग गया कि यार अगर तो हम बिल्कुल जब ये आपस में लाइन कन्वर्ज हो रही है ना, अगर हम यहाँ पर बाइंग करें ना, ये तो आइटम पहले ही ऊपर जा चुका होता है। हो सकता है यहाँ पे बाय हमने करा, आइटम एक दो रुपए ऊपर गया और उसके बाद नीचे जाना शुरू हो गया। एमएसीडी के हिसाब से तो उसने बोला भाई आइटम ऊपर जाएगा, ऊपर चला गया एक दो रुपए ऊपर, लेकिन हमने बोला कि यार अभी तो चला है और उसके बाद नीचे जाना शुरू कर दिया, तो ये तो हमारा लॉस हो जाएगा। तो इसलिए हमें थोड़ा प्रोएक्टिव अप्रोच करना, प्रोएक्टिव हमें रहना है। तो हम हर चीज़ में हम प्रोएक्टिव रहेंगे। एमएसीडी में जो बंदा प्रोएक्टिव रहेगा तो एमएसीडी से अच्छा इंडिकेटर मैं, मैं कहूँगा कोई इंडिकेटर नहीं है मार्केट में, कोई इंडिकेटर नहीं है। एमएसीडी जितना अच्छा इंडिकेटर है ऐसा इंडिकेटर कोई भी नहीं है। ये मैं उसको नंबर वन पे रेट देता हूँ। लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं एमएसीडी की मुझे आज तक समझ में नहीं आती, क्योंकि वो लोग सही नहीं समझते। उन लोगों ने यूट्यूब वाला मटेरियल सीखा हुआ है, उन लोग के हिसाब से बाय कॉल यहाँ पे जनरेट हुई है, हो सकता है दो रुपये ऊपर जाए आइटम, ये, अ, नीचे गिर जाए और ये यहाँ से यहाँ नीचे गिरना शुरू हो जाए, फिर वो सेल कॉल भी हो जाए। सेल कॉल देगा, वो कहेगा मैंने प्रॉफिट क्या कमाया, तो फायदा ही नहीं हुआ। और इसने दस रुपये जब आइटम ऊपर चला गया या पंद्रह इक्कीस रुपये आइटम ऊपर चला गया, तब इसने बाय कॉल दी है, ये तो कोई फायदा नहीं हुआ, आइटम तो ऑलरेडी ऊपर जा चुका है। ये तो इसलिए उस, इसको कहते हैं एमएसीडी को लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि ये लैगिंग इंडिकेटर है, लैग करता है। लैगिंग इंडिकेटर क्या मतलब होता है इसका, जो चीज़ लैग करती है, ठीक है।
लैगिंग इंडिकेटर कहते हैं, लोग कहते हैं, ठीक है, अब लोगों को कहने दें। और लैगिंग से मुराद ये जो आइटम स्लो हो और बहुत देर से सिग्नल देता हो, लेकिन हम इसी को बहुत अच्छे से प्रेडिक्ट करते हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ तक क्लियर होता जा रहा है, स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं हम। अच्छा, अब आ जाते हैं हिस्टोग्राम में, गौर से सुनेगा वरना चीज़ें आपके सर से ऊपर निकल जाएंगी बहुत जल्द। अब हम देखेंगे हिस्टोग्राम को। एक चीज़ तो हमें बेसिक तो समझ में आ गई एमएसीडी की कि भाई ये बेसिक है इसकी, जब ये कन्वर्ज हो जाए तो बाय सेल कॉल है। बेसिक समझ में एटलीस्ट आप लोग को आ। अब आप जाएंगे एडवांस लेवल पे, जो कि हुज़ैफा भाई ने अपना निकाला है, अपनी टेक्निक निकाली है आप लोग को समझाने के लिए। अब आप यहाँ पर दो इंडिकेशन ऐसी हैं एमएसीडी की मजीद, जिससे जिसको अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यार ये बाइंग प्रेशर अभी भी है कि सॉरी सेलिंग प्रेशर है कि बाइंग प्रेशर है, अभी इस वक्त क्या करना चाहिए। मैंने आप लोग को पूरी अ, जो हमारी जो वाइट स्क्रीन थी उसमें मैंने आप लोग को समझा दिया कि जब तक सेलिंग प्रेशर ख़त्म ना हो बाय करने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, आप आप छोड़ दें, आप कहें यार मैं उस वक्त बाय करूंगा जब सेलिंग प्रेशर ख़त्म हो जाए। सेलिंग प्रेशर कैसे ख़त्म होगा, आपको नज़र आ रहा होगा सेलिंग प्रेशर ख़त्म होने से पहले इक्विलिब्रियम आएगा। इक्विलिब्रियम पे क्या होता है, वो पॉइंट जहाँ पे नेट चेंज जीरो हो जाए, यानी जितने सेलर होंगे उतने बायर होंगे, या जितनी सेलिंग की आ, का प्रेशर होगा उतना बाइंग का प्रेशर होगा, यानी कि प्राइस चेंज ही नहीं हो पा रही होगी। सेलर उसको दबा के सेल कर रहे होंगे, बायर उसको दबा के बाय कर रहे होंगे, यानी कि दोनों की फाइट होगी। वो आइटम अपनी जगह खड़ा हुआ है बेचारा, उन्नीस बीस का फर्क, हिल ही नहीं रहा होगा वो। और अगले दिन क्या होगा, बाइंग प्रेशर बढ़ जाएगा, क्योंकि जो पैनिक सेलर होंगे वो खत्म हो चुके होंगे और पैनिक बायर अभी भी मौजूद होंगे, क्योंकि उनको उस रेट पे मिल रहा है, वो और खरीदेंगे। तो ये कैसे पता लगेगा, ये सबसे पहले हम देखेंगे इसका हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम अब लेट सपोज हम देख रहे हैं सेलिंग प्रेशर। सेलिंग प्रेशर कहाँ से स्टार्ट हुआ, लेट सपोज हम कहते हैं यहाँ से 22 जनवरी से सेलिंग प्रेशर स्टार्ट हुआ। गौर से सुनना है आप लोगों को, सेलिंग प्रेशर स्टार्ट होगा, ये आइटम तो नीचे गिर रहा है, हमें उस वक्त तक नहीं खरीदना जब तक कि आ, हमें ये कंसिडर वो ना पता लग जाए कि ये इसका आ, मतलब कि इक्विलिब्रियम आ गया। कैसे पता लगेगा, यहाँ पे ना रेड हिस्टोग्राम बनना शुरू होगा, सेलिंग प्रेशर स्टार्ट हुआ, रेड हिस्टोग्राम बनना शुरू होगा। इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ, डार्क रेड कलर का हिस्टोग्राम बनना शुरू होगा। जब तक ये हिस्टोग्राम डार्क कलर का होगा ना, बाय नहीं करें, बस, ठीक है। अच्छा, आपने यहाँ पर बाय नहीं करना, बिल्कुल भी बाय नहीं करना, नहीं भाई मुझे करना ही नहीं है बाय, यहाँ पे नहीं करना बाय। और वैसे भी ये तो बोल रहा है यहाँ पे बाय करो, लेकिन हम अब अब परफेक्शन की तरफ जा रहे हैं। हम किसकी तरफ जा रहे हैं, परफेक्शन की तरफ।
यहाँ पे तो हर कोई बाय कर लेगा, लेकिन इक्कीस रुपये जिस तरह से हमने देखा वो मिस हो जाएगा हमसे, तो हम उससे पहले बाय करना चाह रहे हैं। लेकिन हम कब करेंगे, यहाँ पे तो बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि वो कह रहा है अंडर एक्सट्रीम सेलिंग प्रेशर या selling pressure has just started. उसके बाद हिस्टोग्राम अभी भी रेड है, रेड से मुड़ा डार्क कलर है, ठीक है, सेलिंग प्रेशर अभी भी है। और ये हिस्टोग्राम की जो की जो लेंथ है या हाइट है, ये देखें बढ़ती जा रही है। पहले छोटा था, ऑल्दो अपोजिट डायरेक्शन पे, लेकिन बढ़ती जा रही है। यहाँ पे छोटा सेलिंग प्रेशर था, सेलिंग प्रेशर और है, अभी भी है, सेलिंग प्रेशर अभी भी है, सेलिंग प्रेशर अभी भी है। सेलिंग प्रेशर उस वक्त खत्म होगा जब हिस्टोग्राम वापस छोटा होना शुरू हो जाए। आ रही समझ? हिस्टोग्राम वापस छोटा होना शुरू हो जाए। अभी हिस्टोग्राम बड़े आ, किस के जो हाइट है ना बढ़ती जा रही, बढ़ रही है, बढ़ रही है, सेलिंग प्रेशर है, है, है। अब आपको लगा यार कुछ पॉजिटिव इंडिकेशन लगी, ठीक है। मैंने आपको बताया कि मैं दो पॉइंट ऐसे बताऊंगा जिसके बाद आप कहेंगे यार अब बाय कर लो यार, और आप, आप जो है ना प्रोएक्टिवली बाय करेंगे। अभी तक कोई पॉइंट ऐसा नहीं आया। अच्छा, जैसे ही हिस्टोग्राम, मैंने आपको क्या बताया, हिस्टोग्राम का साइज छोटा होना शुरू हो जाएगा, या समझ लें साइज छोटा होगा तो इसका कलर छोटा हो, कम हो जाएगा। कलर कम हुआ और इस तरह की दो से तीन कैंडल लाइट कलर की बने और आपको नजर आ रहा हो कि कलर लाइट चल रहा है, तो इसका मतलब है कि इक्विलिब्रियम आ गया और सेलिंग प्रेशर अब एब्जॉर्ब हो रहा है, यानी बाइंग प्रेशर आना शुरू हो गया। यहाँ पे समझ लें जिस तरह से मैंने एरो बनाया था, अभी यहाँ पे क्या है, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one. अब यहाँ पे जीरो होगा, plus one, plus two, plus three यहाँ पे होगा। लेट सपोज हम लोग यहाँ पे कहीं बाय कर लेंगे। जब हम लोग यहाँ पे कहीं बाय करेंगे तो वो इस वाली बाइंग से बेहतर होगा जो हम प्लस फाइव पे बाय करेंगे। जब प्लस फाइव पे बाय करेंगे तो प्राइस ऑलरेडी काफ़ी ऊपर जा चुकी होगी। तो क्या करना है, हमें देखना है कि हिस्टोग्राम का कलर लाइट ना हो जाए, लाइट हो जाए, और उसके बाद कम से कम टोटल वो तीन लाइट कैंडल तो बनाए, कम से कम टोटल तीन लाइट कैंडल बनाए, फिर हम उसको बाय करेंगे। ये अभी सिर्फ और सिर्फ अकॉर्डिंग टू एमएसीडी हम बात कर रहे हैं। और एमएसीडी मैंने क्या बताया, वैसे तो अप ट्रेंड का भी इंडिकेटर है, लेकिन डाउन ट्रेंड पे ज़्यादा अच्छे से ये वर्क करता है। ऑल्दो ये एमएसीडी को आप अप ट्रेंड में भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डाउन ट्रेंड पे ज़्यादा अच्छे से अ, ये वर्क करता है, ठीक है। अच्छा, आपने बोला कि हाँ, हाँ यार यहाँ पे कुछ चांस है, इसका सेलिंग प्रेशर लग रहा है कम हुआ है इकतीस जनवरी को। अगले दिन फिर डार्क कलर हो गया, इसका मतलब है वो स्ट्रीक टूट गई इसकी, यानी कि हमने कहा था तीन लाइट कैंडल बननी चाहिए, नहीं बनी, कहानी खत्म। आपने बोला नहीं सेल नहीं बाय करना, डार्क कलर है। अगली दफ़ा फिर डार्क कलर, फिर लाइट कलर हो गया। अब आपने फिर दोबारा से काउंट करना शुरू कर दिया। हाँ अच्छा, अब आपने बोला कि यार ये तो अ, एक लाइट कलर हो गया, कोई मसला नहीं, अब तीन लाइट कलर पे मैं बाय करता हूँ। एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, तो यहाँ पर आप सोच सकते हैं नौ फरवरी को बाय करना। यहाँ तक बात समझ में आई? मैंने नॉन स्टॉप बोला है, समझ में आई बात?
जी अभी तक आ गई।
या गु, गुजरना शुरू हो गया बाकी लोगों के, उस्मान भट्टी, सोएब
बिल्कुल समझ में आ रही है।
आ गई।
और उस्मान पराचा, अरे सब समझ, सुफियान भाई सबको क्लियर है?
क्लियर है ज़फ़र भाई, क्लियर। जी जी।
दो चीज़ें मैंने आपको बोली देखनी है, एक चीज़ तो आपने देख ली।
जी क्लियर।
एक चीज़ हमने क्या देखी, एक चीज़ हमने क्या देखी कि लाइट कलर बनना शुरू हो जाए, एटलीस्ट तीन कैंडल बने, एटलीस्ट तीन लाइट कैंडल कह रहा हूँ, एटलीस्ट तीन बार आपके लाइट कलर के बनेंगे, तो इसका मतलब क्या है, आप बाय कर लें। सही है। व- मतलब कि कंडी, एक कंडीशन आपकी फुलफिल हो गई। अगर आप परफेक्शन की तरफ जा रहे हैं, अगर आप परफेक्शन की तरफ नहीं जा रहे तो आप यहाँ पे बाय करेंगे ना। आपने बोला कि यहाँ पे मुझे बाय करना चाहिए, और कंडीशन टू क्या है, कंडीशन टू क्या है, कंडीशन टू आपको देखना है जब ये दोनों कर्व के दरमियान डिस्टेंस बढ़ने के बजाय कम होना शुरू हो जाए। जैसे ही कम होना शुरू होगा ना, आप तब बाय करेगा। यहाँ पे देखें, यहाँ से स्टार्ट करें, इन दोनों के दरमियान अभी डिस्टेंस पहला ज़ाहिर है, अ, अभी डाइव अभी एक वो हुआ है ना डाइवर्ट, तो अब देखें ये डिस्टेंस है, अगले दिन इसका डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। इसको गौर से देखें, इस कर्व को, इस कर्व को गौर से देखें, यहाँ पे डिस्टेंस इन दोनों ऑरेंज और ब्लू के दरमियान डिस्टेंस तेईस जनवरी को इतना था, फिर अब डिस्टेंस बढ़ रहा है, डिस्टेंस बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है, डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। और यहाँ तक, यहाँ पे भी, इवन यहाँ पर भी, इवन यहाँ पे भी इनका डिस्टेंस कोई खास कम नजर नहीं आया। आया क्या कम? अगर मैं इसको छोटा भी करूँ, यहाँ पे कुछ आपको नजर आ रहा है कि ये कम हो रहा है यहाँ पर, है ना? समझ आ रही है क्या कह रहा हूँ? नहीं समझ आ रही लग रहा है।
जी जी।
ये मैं इन डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ भाई। अगर कुछ मुश्किल लगने लगे तो मुझे बता देगा, मैं थोड़ा सा आसान तरीके से कुछ चीज़ें स्किप करा के चल समझा दूंगा।
वो तो हिस्टोग्राम के इसके बार्स की वैल्यू भी कम होना शुरू हो जाएगी ना, जैसे गैप कम होगा दोनों में।
वो नहीं, वो ज़रूरी नहीं है।
नहीं है।
नहीं, ये चीज़ अ, जो मैं कह रहा हूँ आप लोग को समझ में आ रहा है? ये ये जो ये जो गैप है ना, देखिए, ये देखिए पहले गैप कम था, गैप बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और अब देखें ये वापस कम हो गया गैप यहाँ पर कहीं।
जी जी। हम्म। कम होता है।
जब आपको ये फील हो कि इन दोनों के दरमियान गैप भी कम हो रहा है और हिस्टोग्राम लाइट कलर होना शुरू हो गया और एटलीस्ट तीन लाइट हो गए, जब ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो जाए तो आप बाइंग करेंगे। तो आप बताएं इसमें से कौन सा परफेक्ट हमारा बाइंग होगा? अभी हम चार्ट नहीं देख रहे क्या है, अब मुझे बताएं क्या मुझे यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए इकतीस जनवरी को,
नहीं।
नो।
छः फरवरी को, छः,
एट्थ को करनी चाहिए, एट्थ को,
नहीं।
छः, नाइन को एक कंडीशन फुलफिल हो रही है।
एट्थ या नाइन्थ को।
नाइन में गैप इतना ज़्यादा करीब, इतना ज़्यादा कम नहीं हुआ है, ठीक है, दूसरी कंडीशन फुलफिल नहीं हुई।
हम्म,
गैप जो सबसे ज़्यादा कम हुआ है ना वो यहाँ पर और यहाँ, यहाँ पे चौदह तेरह, तेरह चौदह फरवरी को है, ठीक है।
फोर्टीन को।
एक कंडीशन क्या है, नौ फरवरी को देखें। एक कंडीशन क्या है, आप पंद्रह फरवरी को देखें, ठीक है। और एक कंडीशन क्या है कि इसने जब बोला था बाईस फरवरी को देखें, ये याद रखना। नौ फरवरी, पंद्रह फरवरी, ठीक है, पंद्रह फरवरी को गैप काफ़ी कम रह गया। पंद्रह फरवरी और बाईस फरवरी। अब हम इन तीनों दिन अब प्राइस देखते हैं।
नौ पंद्रह बाईस।
नौ पंद्रह बाईस को देखते हैं।
बाईस।
अच्छा, अभी हमने ऊपर नहीं देखा, हम देखते हैं क्या सीन है। नौ को हम देखते हैं तो नौ को इसकी प्राइस, इसकी प्राइस दो सौ सात से दो सौ चौदह एवरेज कर लेते हैं। दो सौ ग्यारह, दो सौ सात से दो सौ चौदह है, ठीक है। एक बंदे ने यहाँ पर बाय किया, एक बंदे ने यहाँ पे बाय किया नौ, यहाँ पर, यहाँ पे बाय किया। दूसरे बंदे ने पंद्रह को बाय किया और एक बंदे ने यहाँ पे बाय किया, ठीक है। एक यहाँ पर है और एक ये थोड़ा सा नीचे ही है, आपको थोड़ा सा नीचे मिलेगा। वैसे तो आप ये यहाँ पे भी कर सकते थे, और लेकिन मैंने आप ये बताने की कोशिश करी, अगर आप यहाँ पे भी कर लेते ना तीन कैंडल वाला तो भी आपको इससे बेहतर रेट मिलता। इसमें आपको मैंने आपको मिड लेवल बताया है, हो सकता है आप यहाँ पे जाके बाइंग करते, क्योंकि क्रॉस ओवर तो जब ये ऊपर चला जाए, ऊपर चला गया है तो जनरेट हुआ है ना। हो सकता है आप दो सौ पच्चीस के करीब आप बाय करते। यहाँ पे आपने क्या बाइंग करी दो सौ बारह रुपये पे, और यहाँ पे आपने दो सौ ग्यारह, दो सौ दस रुपये पे बाइंग करी। तो खैर इस पूरे रीजन में आप बाइंग करते ना तो इससे बेहतर होते। यानी अगर आपने दो सौ तेईस पे बाइंग करी और यहाँ पे आपने दो सौ ग्यारह पे बाइंग करी तो आपने बारह रुपये तो सेव कर लिए ना कम से कम अपना। आ रही समझ में? कुछ समझ में आई?
यस।
जी जी आ गई समझ।
तो आपको इस तरह से काम करना है। अच्छा, अब यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए एक यहाँ पे भी बाइंग कर सकते हैं। थर्ड आपका ला, लाइट कैलेंडर अट्ठाईस को और उनतीस को भी बाइंग कर सकते हैं। और तीसरा क्या है, फर्स्ट अप्रैल। अब देखते हैं तीनों के दरमियान रेट क्या है। आपको पहला सिग्नल तो यहाँ मिल गया ना, जब तीन लाइट कैंडल बन, अ, तीन लाइट बार बने। लेट सपोज हम यहाँ से कंसिडर करते हैं और उसको जो कन्वर्ट कन्वर्ट होने के बाद बता रहा है अट्ठाईस फेब को इसकी प्राइस थी, मिड एवरेज प्राइस बताऊँ दो सौ सत्रह के करीब थी, और फर्स्ट अप्रैल को इसकी प्राइस दो सौ चौबीस रुपये के करीब थी। तो लोग तो तीन चार रुपये के लिए भी तरस रहे होते हैं, तो ये तो आपको सात रुपये गेन आपका मजीद आपका हो गया। सही है। इसी तरह से अगर हम यहाँ की बात करें, इस एमएससीडी की बात करें, तो ये यहाँ पे बाय कॉल देगा उनतीस फेब को, ओ सॉरी उनतीस मई को। आ, ये कन्वर्ज होगा, अभी कन्वर्ज नहीं हुआ, कल उनतीस है।
कल है। जी सर, कल है।
इंशा इंशाल्लाह उम्मीद है कि कल ये तीन सौ तीस फीस के करीब जाए, उम्मीद है।
और कल कल इसकी थर्ड ग्रीन वो हो, बार भी बन जाएगा।
हाँ ठीक है, तो लेट सपोज मिसाल दे रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि ऊपर जाए, अगर मार्केट बहुत ज़्यादा लाल होती है तो ये अ, थोड़ा नीचे भी जा सकता है।
हम्म,
हो सकता है कि सपोज करें ये कैंडल बन गई इसकी, ठीक है, और इस ये एमएससीडी कन्वर्ज हो जाता है, इसका एवरेज आपने तीन सौ बत्तीस पे ख़रीद लिया, लेट सपोज आपने तीन सौ बत्तीस पे ख़रीद लिया, लेकिन अच्छा अट्ठाईस आज नहीं था ना, आज आज का फालतू का गैप आ गया ना, ये भी बेचारा स- सट गया, गिराफ भी सट गया गया, ये क्या हुआ यार, इसने अट्ठाईस का इसने बना के रखा, बना के रखा हुआ था बेचारे ने, छुट्टी वाला छुट्टी नहीं करा इसने।
हम्म। <laughs>
खैर, तो यहाँ पे जो है ना, अगर आप यहाँ पे दूसरे या तीसरे लाइट पे आप बाय कर लेते हैं, लेट सपोज आप यहाँ पे देखें इसका कर्व के दरमियान डिस्टेंस बढ़ रहा है बढ़ रहा है, अब ये दोनों करीब आ रहे हैं, ये कर्व, ये देखें यहाँ पर देखें,
हम्म।
ये करीब आया। अगर ये पैरेलल चल रहा होता, मुझे लग रहा है कुछ लोगों को समझ नहीं आ रहा कसम से, मुझे लग रहा है कि उनको लोग कर रहा है क्या मुसीबत हो गई यार, सीधा सीधा मुश्किल होता। ये इन दोनों के अंदर डिस्टेंस बढ़ता रह- मतलब पैरेलल रहता, लेकिन ये इधर आ गया, यानी कि डिस्टेंस अब इनके दरमियान कम हो गया ना। देखिए ना भाई, समझ नहीं आया तो प्लीज़ यार बताएं यार। कल जो है इसके दरमियान और कम हो जाएगा। खैर तो मैं ये कह रहा हूँ कि इस अब ये इसने इंडिकेशन दी है कि ये ये लाइन तो अपनी जगह इसी तरह से चल रही है और ये अचानक से इसके करीब आई है, देखें स्पीड से कम आई है, तो यहाँ पे बंदा बाय कर सकता था, ठीक है, यहाँ पे बाय कर सकता था। या हो सकता है कल जो है ना तीन सौ तीस पे ना जाए, आ, कल जो है ना हो सकता है ये तीन सौ बीस तीन सौ चौबीस पे जाए। और ये
कल वैसे हुज़ैफा भाई मुझे लगता है गैप के साथ ही खुलेगा, ये ऊपर खुलेगा गैप से।
नहीं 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 खुलेगा गैप के साथ, ये तीन सौ सत्रह पे जाना है इसको, आप देख लेगा तीन सौ सत्रह पे पहले जाना है, जो जहाँ तक मेरा लग रहा है।
नहीं खुलेगा।
हो सकता है कल अ, जो है ना क्या कहते हैं कन्वर्ज ना हो, परसों कन्वर्ज हो, ठीक है। और परसों ही इसने कन्वर्ज होने के बाद हो सकता है इसकी इसकी प्राइस तीन सौ तेईस रुपये हो जाए या तीन सौ पच्चीस रुपये, सॉरी तीन सौ पैंतीस रुपये हो जाए। और कल इसकी प्राइस हो सकता है तीन सौ बीस रुपये हो जाए। तो अगर कोई कल बाय करता है या उसने जो है ना सत्ताईस मई को बाय किया है तो उसका उसकी एवरेज बाइंग प्राइस तीन सौ बीस तीन सौ पंद्रह के करीब होगी। लेकिन कन्वर्ज होने के बाद अगर वो बाइंग करता है तो उसकी प्राइस ऑलरेडी दस पंद्रह रुपये पर चली जाएगी। तो इसलिए आप लोग को मैंने क्या बताया कि जो क्रॉस ओवर है जो है ना या कन्वर्ज होने से थोड़ी सी पहले हमें बाइंग करनी है, सही है। थोड़ी सी पहले से कैसे हमें पता लगेगा, जब इसके बाहर जो है ना लाइट होना शुरू हो जाए, बाहर बाहर लाइट होना शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे एक सिग्नल मिला लेकिन अगेन रेड हो गया, फिर ये कम हुआ और फिर ये कम हुआ। यहाँ पे हमें सिग्नल मिल रहा है कि अब पॉजिटिविटी आ रही है, सेलिंग प्रेशर अब खत्म हो गया, बाइंग प्रेशर आ रहा है या इक्विलिब्रियम आ गया है। तो यहाँ पर अगर बाइंग करेंगे तो हमें परफेक्शन की तरफ हम जाएंगे।
इसका vice versa case selling pressure के लिए हो- वो उसके लिए होगा, बेचने के लिए।
हाँ हाँ, ऐसा ही है।
लेकिन हुज़ैफा भाई एमएसीडी से हमें एमएसीडी से हमें टारगेट्स नहीं पता चल सकते ना कि हमें कहाँ तक रोकना चाहिए इसको।
लेकिन हाँ, मैंने आप मैंने क्या बताया कि आप आपको तीन चीजें देखनी है।
हम्म
एक, इस क्या ये सस्ता है या महंगा है, ठीक है।
हम्म हम्म
दूसरी क्या चीज़ देखनी है, क्या बाइंग प्रेशर इसमें है कि ख़त्म हो गया, या या सेलिंग प्रेशर इसमें अभी भी है। अगर सेलिंग प्रेशर अभी भी है तो हम उसको उसको छेड़ेंगे ही नहीं, हम कहेंगे यार अभी छोड़ दो, अभी छोड़ दो इसको।
हम्म, हम्म।
ज- यानी कि अगर यहाँ पे हमने बोला यार छोड़ दो, अभी नहीं बाय करना, अभी नहीं बाय करना, नहीं बाय करना, यहाँ पे देखा, यहाँ पे एक इंडिकेशन दी उस्ताद, लग रहा है कि ये यहाँ पे हल्का हुआ है सेलिंग प्रेशर, लेकिन फिर आ गया सेलिंग प्रेशर, फिर सेलिंग, फिर हल्का हुआ, फिर हल्का हुआ, यहाँ पे आपने बोला कि हाँ यार यहाँ पे बाय कर सकते हैं। कल अगर एक और लाइट कलर हुआ तो आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये ये
लेकिन अगर कभी कभी ये भी तो हो रहा है इस ग्राफ में कि तीन लाइट के बाद एक रेड आ जाती है, तो उससे क्या वैसे मतलब होता है?
उससे एक आध से कोई फर्क नहीं पड़ता, एक आध से कोई फर्क नहीं।
जैसे पास्ट में पास्ट में तीन के बाद एक दो रेड आ गई थी, फिर वापस से हल्की हो गई थी।
हाँ देखें, तीन अगर आ गया ना ऑलरेडी लाइट तो इसका मतलब पॉजिटिव इंडिकेशन है। और अगर रेड आ जाए और फिर अगेन रेड आ जाए, इसका मतलब है अगेन कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गई।
ओके।
देखिए अभी हम लोग ये चीज़ याद रखें, हम लोग एक इंडिकेटर एट अ टाइम पढ़ रहे हैं, सिंगल इंडिकेटर एट अ टाइम पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर इसके इसके साथ मैं किसी और इंडिकेटर को मर्ज कर दूंगा ना, तो हो सकता था आप यहाँ पे बाय कर लें तेईस मार्च को रेड पे, समझ रहे।
ओके।
तो अभी फिलहाल स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म, समझ गया।
सिंगल सिंगल इंडिकेटर को जब तक समझ में नहीं आएगा खोपड़ी में, तब तक हम दो इंडिकेटर को एक साथ नहीं चलेंगे।
Okay okay.
अभी हम एक एक इंडिकेटर की चल रहे थे, अब जब हम चार इंडिकेटर एक साथ लगाएंगे तो हो सकता है चार में से तीन इंडिकेटर, लेट सपोज यहाँ पे मैंने मूविंग एवरेज लगाया, मैंने और दो तीन इंडिकेटर लगाया, वो कह रहे हैं भाई बाय कर लो, एमएसीडी ने बोला अभी रुक जाओ, फिर आप क्या कहेंगे, और इसने एक लाइट कलर दे दिया, तो फिर ये यहाँ पे डिसीजन मेकिंग होगी कि यार बाकी इंडिकेटर मुझे कह रहे हैं बाय कर लो और इसने फर्स्ट लाइट कलर का बनाया है, तो यहाँ पे आप आपके मतलब कान खड़े हो सकते हैं ना कि यार बाकी इंडिकेटर तो बोल बोल ही रहे हैं ऑलरेडी कि बाय कर लो, और इसने भी एक शो कर दिया कि हाँ ये लाइट होना शुरू हो गया कलर, तो अब यहाँ पे बाय कर सकते हैं।
हम्म।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखनी होंगी आगे जाके। तो अब अ, यहाँ पे अब ख़त्म करते हैं, आज क्लास काफ़ी लंबी हो गई हमारी। ठीक है, उम्मीद है थोड़ा बहुत समझ में आया होगा।
नहीं, अच्छा खासा अल्लाह का शुक्र है, समझ आ गई।
एमएससीडी पे हमने अ, घंटे से ऊपर लगा दिया है, घंटा भी क्या, हम लोग ने दो दिन से हम लोग एमएससीडी पढ़ रहे हैं, तो तकरीबन दो ढाई घंटे हम लोग ने, दो घंटे हम लोग ने एमएससीडी पे लगाए हैं। और डेफिनेटली ये दो घंटे की जो आप लोग ने एमएससीडी की क्लास ली है, वो जो दो मिनट की एमएससीडी की जो वीडियो होगी उससे तो बेहतर होगी यकीनन। चीज़ें आप लोग को ज़्यादा चीज़ समझ में आई होंगी, खाली ये नहीं कि क्रॉस ओवर जनरेट हो जाए कहानी खत्म।
और भाई हम ये कर सकते हैं हम ये कर सकते हैं कि अभी आप कोई और शेयर लगाएं तो उसमें से हम हमसे आप पूछें कि इसमें क्या सिग्नल बन रहा है, ताकि आपको एक प्रैक्टिकल आइडिया जाए।
आप लोग एक मिनट, एक मिनट सात सेकंड बाकी हैं। चलो मैं मैं शेल लगा रहा हूँ भाई, मुझे इसका बता दो यार, मुझे इसका बता दो, यहाँ पर अभी इस वक्त, अभी इस वक्त का बताएं, पीछे क्या चल रहा है मुझे इससे कोई गर्ज नहीं, अभी इस वक्त बताओ क्या मैं इसको बाय करूँ?
आप लगाएं ना सर। सर सेलिंग प्रेशर है अभी तो इसमें।
अभी सेलिंग प्रेशर है, अभी कुछ नहीं पता यहाँ कहाँ गिरेगा, यानी कि कोई कहता,
हाँ और हिस्टोग्राम भी बड़े बड़े हो रहे हैं बार बार।
हाँ देखो, अच्छा हिस्टोग्राम बढ़ रहा है ना अभी भी, इसका मतलब है सेलिंग प्रेशर तो है। क्या इन दोनों के दरमियान, इन कर्व के दरमियान पीछे क्या हुआ है हमें इससे कोई गर्ज नहीं है, अभी हम यहाँ की बात करते हैं।
हाँ, गैप भी बढ़ गया है।
क्या बढ़ रहा है ना, इसका मतलब है भाई इसके साथ मसला हो गया, अभी छोड़ दो, है ना।
हाँ। हम्म हम्म।
इस तरह के अब ये आप लोग का असाइनमेंट होगा, इस तरह के आ, आ, मैं आप लोग को असाइनमेंट देता हूँ, वो आप लोग को करना होगा नेक्स्ट क्लास से पहले, ठीक है
ठीक है, अच्छा है, हमारे प्रैक्टिकल से सीखने को ज्यादा मिलेगा।
जी। अच्छा,
ये ला, लास्ट वाली एग्जांपल में ऊपर रेड जो लाइट भी हुए हैं और ये क्लोज भी गया है।
ये ये बोल रहे हैं, ठीक है, अगर आप इसको भी फॉलो करते हैं ना कि।
हाँ जी।